हमने कुछ दिन पहले एक कार्यक्रम बनाया था सीकर ज़िले की Jor ki Dhani the innovation house से। Kan singh nirwan की ढाणी है, जहां पर उन्होंने गौ आधारित खेती और गौ विज्ञान से संबंधित उन्होंने जो यहाँ पर नवाचार कर रखा है, जिस तरह से उन्होंने घर बनाया, जिस तरह से वो खेती और गोपालन करते हैं, उस पर हमने प्रोग्राम बनाया था। उसको बहुत ज़्यादा आप लोगों के द्वारा सराहा गया, बहुत ज़्यादा लोगों के द्वारा देखा गया और लोगों की चाह थी कि इसके बारे में हम और अधिक जानकारियाँ आप तक लाएँ। इसीलिए आज हम फिर से एक बार पहुँचे हुए हैं सीकर ज़िले के Jor ki Dhani Kan singh nirwan के यहाँ। आज हम खेती के बारे में उनसे बातचीत करेंगे कि किस तरह से वो ज़मीन से जुड़े हुए हैं और किस तरह से वो गौ आधारित खेती करते हैं, और साथ ही उन प्रश्नों को भी हम इस आज के एपिसोड में रखेंगे जो प्रश्न आप सभी मित्रों के कमेंट्स के द्वारा आप पूछना चाहते थे, आप जानना चाहते थे। आप देखना शुरू कर चुके हैं KDH Rajasthan. Kan singh nirwan मेरे साथ में कैमरे पर हैं, मैं उनसे बातचीत करूंगा और वो जानकारी आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा कि खेती सभी लोग करते हैं और खेती, परंपरागत खेती, हमारा तो देश ही कृषि प्रधान है और किसानों का देश है, पर किसान समृद्ध कैसे हो, किसान प्रगतिशील कैसे बने, कैसे वो खेती की सही पहचान और सही तरीका कर सके, वो बातचीत हम कर, कान सिंह जी से करते हैं कि किस तरह से वो एक प्रगतिशील किसान कहलाए और उन्होंने खेती के किन नवाचारों को अपने जीवन में अपनाया।
कौशिक साहब, ये आज के समय का बहुत अहम विषय को आपने उठाया है। मैं पहले इस खेती के सिस्टम में जाना चाहूँगा। हमारे शास्त्रों में हमारे ऋषियों ने जीवन जीने की तीन पद्धतियां बताई हैं। पहली पद्धति ये कहा कि उत्तम खेती, मध्यम व्यापार, नीच नौकरी। नौकरी को सबसे लास्ट में कहा है और बहुत ही दृष्टि से देखा गया था हमारे पूर्वजों ने। उत्तम खेती क्यों कहा गया? खेती उत्तम इसलिए थी कि पूरा देश और पूरी हमारे समाज का धुरीकरण जो है वो पूरा का पूरा डिपेंड जो है वो खेती पे आधारित होता था। किसान जब अपने खलियान से अनाज निकालता था तो वो अपने गांव के जितने भी जो लोग उससे आश्रित थे, खाती का काम करने वाले, कुम्हार मिट्टी का काम करने वाले, नाई जो कटिंग के काम करने वाले, जितने भी हमारे सामाजिक ढांचा ताना बाना जो था, उसकी सबकी पूर्ति करने के बाद वो अपने बच्चों के लिए अपने घर में अनाज ले जाता था। ऐसा जीवन पद्धति की देश में, पूरी देश में कीड़ी मकोड़ी से लेकर के हाथी तक जो पालने वाला, उनका पोषण करने वाला कोई कोई एक जो व्यवसाय था तो वो खेती थी। लेकिन दुर्भाग्य क्या हुआ कि जो उत्तम तरीके के जो लोग थे, जो पॉजिटिव जो लोग थे, जो प्रयोगधर्मी जो लोग थे, वो खेती से निकल करके और सब नौकरी की ओर आ गए। इसलिए उस नीच की उपादेयता बढ़ गई और वो उपयोगी हो गया, वो ज़्यादा अच्छा लगने लगा और उसका जो है लोगों ने बड़ा महत्व बना दिया। और जिनको कहीं कोई काम नहीं मिला, जिनको कोई व्यवसाय नहीं मिला, वो पुश्तैनी ज़मीन में जाके खड़े हो गए। वो तीन सौ पैंसठ दिन उन्होंने रोना शुरू कर दिया, खेती घाटा है, खेती बर्बादी है। हमारे यहाँ ऋषियों ने ये कहा कि जो आदमी बार बार जो शब्दों का इस्तेमाल करता है, जिन शब्दों का उपयोग करता है, वो जीवन में चरितार्थ होनी शुरू हो जाती हैं। तो रोने वालों के जीवन में रोना ही लिखा होता है, और जो हंस कर के जीने वाले लोग हैं उनके जीवन में हंस कर के ही जो है जीना लिखा होता है। तो इस तरह से एक पद्धति बन गई। उस परिपाटी को तोड़ने का काम इस देश में एक महापुरुष के रूप में राजीव दीक्षित नाम से एक योद्धा आए और उन्होंने इस युवा पीढ़ी को झकझोरा कि रो कर के नहीं, जी कर के काम करना है, और वो खेती की ओर लोगों को अग्रसर करने लगे। तो उसके बाद में लोगों ने खेती को अपनाना शुरू किया। तो आज उस पद्धति में जो खेती में आनंद ढूंढने के लिए खेती करते हैं, खेती को जीवन का स्रोत बनाने के लिए खेती करते हैं, वो कभी थकते नहीं हैं, कभी रोते नहीं हैं। वो खेती में डूब करके आनंद की अनुभूति करते हैं। किसान की कोई जाति नहीं होती है, किसान का कोई पंथ नहीं होता है। किसानी ही उसका धर्म है, किसानी ही उसकी जाति है। ये षड्यंत्र हुआ कि देश में किसान को अलग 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 जातियों में, अलग अलग पंथों में बांट दिया गया। ये बहुत गलत काम हुआ। अब आपको किसानी के लिए सबसे महत्वपूर्ण जो बात है, तथाकथित लोग आज हर देश में कहता है मैं किसान हूँ, मैं किसान का बेटा हूँ। ये कहना बहुत सरल है, लेकिन किसानी की मूल में जाना बहुत बड़ी बात है। आपको समझना पड़ेगा कि किसानी है क्या चीज़। किसानी की पहली सीढ़ी क्या है। सबसे पहली किसानी की सीढ़ी है कि आप धरती की भाषा सीखें, आप नेचर को समझें और गाय के गुण समझें। आपने सब विद्वान लोग हैं, आप सब पढ़े लिखे लोग हैं, आपने सुना कि पानी, जल और नीर एक पर्यायवाची शब्द हैं, एक ही शब्द है। जल कहें चाहे नीर कहें चाहे पानी कहें, ये पर्याय एक दूसरे के पर्यायवाची शब्द हैं। इसके तीन स्वरूप भी हैं। कठोर है तो बर्फ़ है, तरल है तो पानी है, और गैस वाष्प बनती है तो जो है वो नमी हो जाती है। तो इसके तीन स्वरूप हैं, अलग अलग दिखते हैं, लेकिन मूल पानी है। वैसे के वैसे धरती, गाय और प्रकृति तीनों एक ही शब्द हैं, पर्यायवाची हैं ये, और ये हैं भी एक ही। जैसे बर्फ, पानी और वाष्प एक हैं, वैसे ही धरती, गाय और नेचर तीनों एक ही हैं। गाय है तो नेचर है, नेचर है तो धरती है, और धरती है तो प्राणी है। ये विज्ञान समझे बिना ये कुछ भी किसानी समझ में नहीं आती, और ये विज्ञान समझे बिना मानवता समझ में नहीं आती। और जिस दिन गाय समझ में आ जाती है, जिस दिन नेचर समझ में आ जाती है, जिस दिन धरती की भाषा समझ में आ जाती है, पूरा ब्रह्मांड आपकी समझ में आ जाता है। इसीलिए हमारे ऋषियों ने, हमारे मनुष्यों ने, हमारे देवताओं ने ये कहा कि किसान तो ऋषि है, क्योंकि इसी वजह से ऋषि था वो, भक्ति की पराकाष्ठा में था, वो जो है मेहनत की पराकाष्ठा में था, वो हर जीव का पोषण करने की पराकाष्ठा में था, वो कभी जीव को मारने की कल्पना तक करने में विश्वास नहीं रखता था। उसका नाम किसान था। विशेष तौर से राजस्थान के जिस बेल्ट में आज हम बैठे हैं और हमारा जो शेखावाटी भूभाग है, इसमें पहले एक ही फसल होती थी। एक फसल केवल बरसात की होती थी और उस बरसात की फसल में भी 80 परसेंट नब्बे परसेंट खाद्यान्न हमारे घर के किचन का सामान हम केवल खेत से पैदा करते थे। आज हम 10 परसेंट खेत से पैदा करते हैं, 90 परसेंट बाजार से खरीदते हैं। तो सबसे पहले किसानों से मेरा एक निवेदन है कि आप अपने घर की आवश्यकताएं जितनी ज़्यादा से ज़्यादा जो पूर्ति कर सकें वो अपने खेत से करें। मैं यहाँ हल्दी लेता हूँ, अदरक लेता हूँ, धनिया लेता हूँ, मैं मिर्च लेता हूँ और मैं जो है सब्जियाँ लेता हूँ, दालें लेता हूँ, अनाज लेता हूँ, सब तरह की चीज़ें लगभग लगभग तेल मेरा यहाँ खुद बनाता हूँ और बहुत ही ठंडी विधि से तैयार करता हूँ। तो मेरा ये मानना है कि ये देश जो है वो उत्पादन पे तो कुछ ध्यान देने लगा है, लेकिन प्रोसेसिंग पे सत्यानाश कर दिया। जबकि इस देश की परंपराओं में सबसे अव्वल दर्जे पे कोई थी तो उसकी प्रोसेसिंग थी। प्रोसेसिंग के दो एग्जाम्पल मैं आपको देना चाहूँगा। पहला एग्जाम्पल आपने कभी भी किसी भी परिस्थिति में देखा होगा कि हमारे मसालों को पीस करके नहीं खाया जाता था, या तो पत्थर पे पीस बांटा जाता था या ऊखल मुसल से कूटा जाता था, जिनको इस आधुनिक युग की नई दौड़ में उसको पीसना शुरू कर दिया। उसके पीसने के बाद में उसमें कोई गुणवत्ता बचती ही नहीं है, सत्यानाश हो जाता है। किसान के सामने सबसे बड़ी समस्या है मार्केटिंग की। अपने माल को बेचना किसान नहीं जानता और उसका मैंने एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल दिया पूरे देश और दुनिया के किसानों के लिए। मेरे पास में दो सौ ढाई सौ कपल आते हैं रात को रुकने का मेरे गेस्ट हाउस में, अपना हैसियत के अनुसार जिसका जो सिस्टम होता है उसका वो शुल्क देते हैं और खाने का शुल्क देते हैं और जाते वक्त अपनी गाड़ी जो है सामान की भर के ले जाते हैं। उसमें रेट में कोई समझौता नहीं होता है। मेरी जो रेटें हैं, मेरी मर्जी, मैं मेरी मेहनत के अनुसार मैं तय करता हूँ, लेने वाला तय नहीं करता है। और मेरे से जो मेरी तय की रेटों से कोई सामान नहीं बिकता है, वो मेरे पास में गाय, घोड़े, कुत्ते, बिल्ली, खरगोश सब हैं, उनको खिला देता हूँ और उनको बेचता हूँ तो उनकी कीमत मैं तय करता हूँ। मैं एक भी ऐसा उत्पाद बाज़ार में नहीं बेचता जिसकी कीमत मैं तय नहीं करता। और मैं चाहता हूँ कि देश का किसान इस तरह के इस प्रोसीजर को सब के सब अपनाएं, हर किसान अपनाए। मैंने सरकारों से बार बार कहा है कि सरकार अपनी नीति ठीक करे, किसान अपनी नीयत ठीक करे, तो देश सोने का शेर बन सकता है। कि शहर में रहने वाले हमारे बंधु बांधव जो हैं वो हमारे एक एक किसान के पास जाएं, एक एक किसान को गोद ले लें, एक एक किसान को अपने घर का मेंबर बना लें, तो ये देश स्वतः उन्नति कर जाएगा। आज भी पूरी देश और दुनिया में साइंस के पास में क्वांटिटी बढ़ाने का एक लास्ट सीमा आ गई है, अंतिम सीमा आ गई है। अब क्वांटिटी आप नहीं बढ़ा सकते। पूरे देश में क्वांटिटी का डाउनफॉल शुरू हो गया है, ज़मीनें बांझ होनी शुरू हो गई है। सरकारें खाल खा रही है साइंटिस्टों का कि तुम क्वांटिटी बढ़ाओ, जनसंख्या बढ़ रही है, कोई बेस नहीं है, कोई आधार नहीं है। अब घटनी ही है, क्योंकि रसायन की एक सीमा होती है, एक मर्यादा होती है, अब उसका पतन शुरू हो गया है। लेकिन हमारी प्राकृतिक गो आधारित खेती के सिस्टम में कोई सीमाएं नहीं है, कोई मर्यादाएं नहीं है, आप कहीं तक भी जा सकते हैं। आज जो मानव सभ्यता जो विनाश के कंगार पे खड़ी है, ये विज्ञान की देन है और ये विज्ञान देन है ब्रेन की। ये ब्रेन फास्ट करना पतन का बड़ा कारण बनेगा। हमारे पूर्वजों ने ब्रेन का कभी विरोध नहीं किया। हमने विरोध इस बात का किया कि ब्रेन अकेला उन्नति नहीं करना चाहिए, ब्रेन अकेला फास्ट नहीं होना चाहिए, उसके साथ में हार्ट फास्ट होना चाहिए। और हार्ट प्रतीक है प्रेम का, प्रेम प्रतीक है रिश्तों का, प्रेम प्रतीक है मोक्ष का, भक्ति का। इसलिए इन भक्ति का, मोक्ष का, रिश्तों का यदि हमें बढ़ाना है तो हार्ट को मजबूत करना पड़ेगा। और हार्ट मजबूत होगा सिर्फ शुद्ध खान पान से, और शुद्ध खान पान धरती और ब्रह्मांड में सिर्फ हमें देसी गाय से मिलेगा। इसलिए मूल में हमारी संस्कृति में खेती हो, जीवन पद्धति हो, हमारे ऋषियों की पद्धति हो, मोक्ष की पद्धति हो, सबके मूल में गाय खड़ी है। गाय समझेंगे तो खेती समझेंगे। अब आज मैं आपसे कहता हूं कि मैं रेत के टीलों को और चिकनी मिट्टी की धरती को, दोनों को इक्वल, एक जैसी उपजा सकता हूं। ये साइंटिस्ट भ्रम में पड़ गए। इन्होंने फास्फोरस, नाइट्रोजन ये जमीन में ढूंढना शुरू कर दिया, ऐसे ऐसे नाम बताने शुरू कर दिए जो आज तक देश के, पूरे देश के सौ किसानों को ये नाम आज तक नहीं रटा सके। ऐसे नामों से क्या फायदा है? ऐसी ऐसी प्रयोगशालाओं से हमें क्या फायदा है? ऐसे प्रयोग धर्मी से प्रयोग प्रयोगों से हमें क्या फायदा है? इससे नहीं है। ये नाइट्रोजन फास्फोरस ढूंढने की जरूरत नहीं है धरती में। धरती में इस बात की ढूंढने की जरूरत है, ये सब चीज़ों का भंडार भरा पड़ा है। ये गलत ट्रैक पे जा रहे हैं। ये कहते हैं कि पौधे का पोषण करो, मैं कहता हूं कि पौधे का नहीं, धरती का पोषण करो। माँ के पेट में बच्चा हो और बच्चे का पोषण करें, माँ का पोषण नहीं करें। माँ नहीं रहेगी तो क्या बच्चा रहेगा? तो इसलिए माँ का पोषण करो, बच्चे का पोषण गौण है, सब तय हो जाएगा। तो धरती का पोषण करें, पौधे का नहीं करें। तो ये बात समझ में आनी चाहिए। ये सब पोषक तत्वों का भंडार धरती में भरा पड़ा है। केवल कमी जो है वो भंडार को पका करके खिलाने वाले सूक्ष्म जीवाणु की है। तो धरती में जांच करनी है इन वैज्ञानिकों को, मिट्टी की यदि जांच करनी है तो वो और किसी तत्व की नहीं करें और किसी बात की नहीं करें, केवल इस बात की करें कि कौन सी धरती में सूक्ष्म जीवाणु कितने हैं, कितने कम हैं, कितने ज़्यादा हैं। ज़्यादा हैं तो ठीक है, कम हैं तो उनको कैसे बढ़ाया जाए, कैसे उनको जो है संरक्षण, प्रोटेक्शन दिया जाए। ये बात आज के साइंस को सोचना पड़ेगा, आज के वैज्ञानिकों को इस पे काम करना पड़ेगा।
और इसका एक बड़ा स्वरूप है। मैं आपको एक कमरे से कहूँगा कि मेरी एक चीज़ दिखाएंगे जो आज तक आपने कभी नहीं सुनी होगी और देखी होगी तो बिल्कुल नहीं यार, देखी है सुनी है तो बहुत अच्छी बात है। आप मेरे पीछे एक पेड़ है, आप ये पेड़ को दिखाएं। आप ये पेड़ मेरी अभी आज मेरी कुर्सी आगे है, वरना इसके एकदम टच करके मैं कुर्सी डालता हूँ और इसको मैं दिन में दस बार बीस बार इससे बात करता हूँ, इसको मैं टच करता हूँ, इससे मैं संवाद करता हूँ। इसी के दिन जिस दिन मैंने ये लगाया उसी दिन मैंने वो पेड़ भी लगाया, वो सहजन के आगे इसी प्रजाति का पेड़ है। एक ही दिन दोनों पेड़ों को लगाया और लगाया उस दिन वो इक्कीस था, ये उन्नीस था। आज आप कैमरे में दोनों के अंतर को देख सकते हैं, ये इक्कीस है, वो उन्नीस है। उसमें मैंने आच्छादन भी दिया है और उसमें और भी चीज़ें दी हैं, इसमें मैंने कुछ नहीं दिया, कोई खड्डा नहीं है। ये लोग कहते हैं कि पानी से पौधा तैयार होता है, खाद से होता
बिल्कुल, अब मैं इसको यहाँ पे रोकूंगा। एक ये प्रश्न बार बार आ रहा था, शायद आप उसी तरफ बढ़ रहे हैं और इसमें इस प्रश्न का जवाब यहाँ पर लेना चाहूँगा। ये कमेंट दो पांच लोगों ने किया भी था, कई लोगों ने किया कि आपने, आप दावा करते हैं, आपने कहा था कि पौधे जड़ों से बगैर भी पानी लेते हैं, सीधा हवा से पत्ते भी पानी लेते हैं, आप, आपने कोई खड्डा नहीं कर रखा है, आप पानी नहीं दे रहे हैं, तो वो क्या विधि है, क्या है?
है। वो विधि समझाऊंगा मैं, इस पॉइंट को पूरा करूं, वो आपकी बहुत जेन्युइन प्रश्न है। ये आप देख रहे हैं, आप कैमरे में दिखाएं, इस, इस पौधे और उस दोनों पौधों की तुलना भी दिखाएं। कोई खड्डा, कोई खाद, कोई आपके सामने भी है, आप भी देख रहे हैं, कुछ भी नहीं है ऐसा कि मैं आपके आने से इसको मिटा दिया हो, ऐसा भी कुछ नहीं है, ये नेचुरल है। इसका कारण है ये इस, ये इक्कीस है, वो उन्नीस क्यों हुआ? उस पौधे के पास में मैं कभी नहीं गया और इस पौधे से मैं रोज संवाद करता हूँ, रोज मैं इससे बात करता हूँ। ये स्पर्श और भाव विज्ञान है। हजारों साल पहले हमारे ऋषियों ने कहा है कि धरती धनिया से थी, खेती धनिया से थी। यदि खेत में से खुद जो है, जो खेती से धरती का जो मालिक बन करके, खेती का जो अपने आप उसका बेटा बन करके माँ का, वो यदि खेत के अंदर से निकल भी जाता है तो धरती का पेटा भर जाता है। हॉस्पिटल में या घर में माँ हो और आप घर में आएँ और माँ को प्रणाम करके एक बार बोल भी लें तो माँ के अंदर से एक नई आ निकलती है, नई आशीष निकलती है, नई दुआ निकलती है। सेम वो की वो इन पौधों के साथ में। आप इन पौधों से एक बार संवाद करके चले जाते हैं। बच्चा रोता होता है, उसको कोई भी लालच दें चुप नहीं होगा, छाती की छिपा के सिर पे हाथ फेरें एक सेकंड में चुप हो जाएगा। ये स्पर्श और भाव विज्ञान है। प्रत्येक किसान को इस स्पर्श और भाव विज्ञान को समझना ही पड़ेगा। अब रही बात कि पौधा पानी, ये बहुत विज्ञान प्रूफ है। मैं ये कहता हूँ तो इसका मतलब ये नहीं है कि मेरे मन में आया और मैंने ठोक दिया या मैंने कोई ये तौर तरीके दिखा दिए कि नहीं साहब देखो ये ऐसा चीज़ है, ये नहीं, ये विज्ञान है। आप अपने घर पे एक प्रयोग कर सकते हैं। आप सौ किलो अपने खेत में जाकर के हरा घास ले लें, और उस हरे घास को आप आठ पाँच छः दिन तक लगातार कड़ी धूप में सुखा लें और जब उसका वजन पाँच छः दिन बाद में करेंगे तो उसमें वजन आएगा बाईस किलो। ये बाईस किलो वजन जो आएगा, अठहत्तर किलो क्या था? पानी था। वो पानी गया कहाँ? क्लाइमेट में। तो ये साइंटिस्ट तो कहते हैं कि पौधा पानी जड़ से लेता है, तो वो पानी तो ज़मीन में जाना चाहिए, क्लाइमेट में क्यों गया? ये निर्विवाद सत्य है कि अठहत्तर परसेंट पौधा अपने जीवन काल में पानी अपनी खुराक के रूप में लेता है, लेकिन ये कहते हैं जड़ से लेता है और हम कहते हैं कि क्लाइमेट से लेता है, वातावरण से लेता है। और इसका प्रमाण है कि जहाँ से लिया था वहाँ चला गया। ये भारत का दर्शन शास्त्र कहता है, ये विज्ञान कहता है। अब आप आगे चलें, वो 22 किलो जो बचा है उसको सूखे फर्श पे जलाएंगे तो उसमें दो क्रिया होंगी। एक काला धुआं आएगा जो कार्बन के रूप में क्लाइमेट से लिया उसी में विलीन हो जाएगा। एक लाल लो निकलेगी जो सदैव ऊपर की ओर गतिमान होती है, वो सूर्य से ली गई ऊर्जा है, वो सूर्य में विलीन हो जाएगी। अब आप शेष का वजन करेंगे ना तो डेढ़ परसेंट है, राख जिसको हम कहते हैं। अब बताइए आप कितना बड़ा अन्याय है, साढ़े अट्ठानवे परसेंट पौधा अपने जीवन काल में बिना किसी मानवीय सहायता के अपनी खुराक क्लाइमेट से लेता है, वातावरण से लेता है और निःशुल्क बिना किसी बिल के लेता है। केवल डेढ़ परसेंट के लिए ये महारथी कहते हैं कि सब कुछ जड़ में दे दो। क्यों दे दें सब कुछ जड़ में? डेढ़ परसेंट के लिए। और जब जड़ में सब कुछ देने से ही पौधा जिंदा होता है तो फिर आप डीएपी यूरिया के भंडार भर दीजिए, पानी का समुद्र खड़ा कर दीजिए और पौधे को एयर टाइट करके जिंदा रख के दिखा दीजिए। और फिर मान लें कि पौधा इन सबसे जिंदा रहता है तो पहाड़ों पे पेड़ खड़े हैं, जंगल में अनगिनत फलों से लदे पेड़ खड़े हैं, इनमें दुनिया का कौन सा साइंटिस्ट खाद और पानी देने जाता है? जब पहाड़ों पे लग सकते हैं, वो जंगलों में लग सकते हैं, आपके और मेरे घर में और खेत में लगने में उनको शर्म आती है।
शुरुआत में अपन जब पौधा लगाते हैं तब तो अपने को देने की जरूरत है।
शुरुआत में पौधा लगाते हैं, पौधे की जड़ नमी लेती है और नमी को मेंटेन रखने के बहुत सारे तरीके हैं। ये बहुत अच्छी बात पूछी आपने, क्योंकि भ्रम फैलता है कि हम तो पौधा लगा के छोड़ देंगे, जल जाएगा तो फिर ये जला क्यों है। पौधे की जड़ को नमी चाहिए और नमी की बहुत सारी चीज़ों पे मेंटेन करती है। पहले ही आपकी ज़मीन की तासीर क्या है, आपका क्लाइमेट कैसा है, आपका उसके ऊपर आच्छादन। दूसरा एक एग्जाम्पल मैं इसमें और देता हूँ, आप दो पौधे एक साथ लगा लें और उसमें दो दो फीट के चारों तरफ दोनों में खड्डा कर दें, दोनों के खड्डे को पानी से भर दें, एक में पूरे में आप छः छः इंच का पूरा का पूरा मल्चिंग कर दें, घास फूस भर दें, एक को खुला रख दें। पंद्रह दिन बाद में आएंगे तो वो जो खुला पड़ा उसकी एक फीट ज़मीन सूख जाएगी और जो वो है जो आपने मल्चिंग की है उसकी आधा इंच ज़मीन भी नहीं सूखेगी। जब पानी पौधा पीता है तो दोनों का पी जाना चाहिए।
ढकने बिना ढकने का क्या फ़र्क पड़ता है? और मान लो कि कम फ़र्क पड़ता है तो कम से कम आधी ज़मीन तो सूखनी चाहिए उससे, उसकी आधा इंच भी नहीं सूखती है, इसका मतलब पौधे की जड़ ने पानी तो नहीं पिया, उसने एक सूर्य भगवान ने पानी सोखा है। लांछन हम पौधे पे लगा देते हैं, ये भ्रम है हमारा, ऐसा कहीं नहीं है। इसलिए बहुत क्लियर है, किसी को शंका है तो मेरे यहाँ आके देख सकता है, समझ सकता है। किसान के लिए मेरे गेट, मेरे दरवाजे हर वक्त खुले पड़े हैं। मेरा ये मानना है कि किसी बिल्डिंग को खड़ी करनी है तो उसके सूत गुणिया में बांधना पड़ेगा, और मनुष्य जीवन को सार्थक बनाना है तो हमारी संस्कृति और हमारे शास्त्र के अनुसार उसको सूत में बांधना ही पड़ेगा। शास्त्र हमारी मर्यादाएं हैं, शास्त्र हमारे भंडार हैं और शास्त्र हमारी जीवन पद्धति है। संस्कृति ही हमारा जीवट है। इनसे हम यदि सूत में बांध करके जीवन को जिएंगे तो ही हमारा जीवन सफल होगा, वरना तो घसीट घसीट के भी जिएंगे, रगड़ रगड़ के जिएंगे तो जीवन तो पूरा हो जाएगा। इसकी कोई उपलब्धि नहीं है। उपलब्धि तो सूत और गुणिया से ही आएगी, बिल्डिंग तो सूत और गुणिया से ही बनेगी, ये ऐसा मेरा मानना है। बोलिए सर।
अब अपन खेती पे थोड़ा सा चलते हैं कि किस तरह से आप जो खेती करते हैं।
आइए,
अब हम पहुंच चुके हैं Kan Singh nirwan के उस खेती स्थल खेत में और उनसे बातचीत भी करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं और विस्तार से कि किस तरह से खेती को जिया जाता है और खेती को किया जाता है।
ये देखिए सर, आप इस नींबू को दिखाएं, पत्ते पत्ते में नींबू खड़े हैं, और आप नीचे से कैमरे से दिखाएंगे और इसको आप नीचे से खोदेंगे तो ये ज़मीन की पोजीशन देखिए, आप हाथ से पूरा खड्डा खोद सकते हैं। देख लीजिए कितने सूक्ष्म जीवाणु हैं ये। और ये ये ज़मीन जो है, मेरी मिट्टी देखिए आप कितनी सॉफ्ट है, इसको दिखाएं आप, इसमें नमी है, इसलिए ये पौधा जिंदा, पानी नहीं है इसमें, पानी कहीं नहीं। आप एक फीट खोदेंगे तो फिर और सूखी ज़मीन आनी शुरू हो जाएगी। ये देखिए आप, कहीं पानी नहीं है, बस इस नमी से मेंटेन है ये। इसके पास ये भिंडी खड़ी है, इसी नमी से ये खड़ी है। ये बैंगन का पेड़ खड़ा है, ये ये इरंड खड़ा है, और वो उधर भिंडी खड़ी है। ये सब का सब एक दूसरे की जड़ों को प्रोटेक्शन देते हैं, एक दूसरे के सहायक हैं, कंपटीटर नहीं है। ऐसे ही सब पौधे मेरे ये जो हैं, सब में पत्ते पत्ते में, ये ग्वार का एक पौधा देखिए आप, ये कितनी बड़ी दूरी में खड़ा है, आप देखिए इसको आप, ये मैं ला रहा हूँ, देखो पूरा हिल रहा है। दूसरा ये दो पौधे हैं सिर्फ, इतनी बड़ी दूरी को घेर के खड़े हैं। ये पूरा पौधा यहाँ से ये पूरा इसी का है, ये सब के सब सूख गई है। दूसरी होती तो जल जाते कब के ही।
हम्म। तो इसको
ये मैंने तो ये नमी में पोजीशन देखी आप, इससे फल समते नहीं है। कोई पानी का खड्डा आप कहीं देख लें, आप कैमरे से अच्छी तरह से दिखा दें आप, कहीं कोई खड्डा नहीं है। वही आच्छादन का घास पड़ा है, ये देखिए आप, और वही नमी पड़ी है, देखिए आप इस मिट्टी की पोजीशन देखिए आप, यही नमी है, कोई पानी कहीं नहीं है।
कोई खड्डा नहीं है, आप अच्छी तरह से कैमरे को दिखा दें। यही ग्वार का बूटा इसके पूरे को प्रोटेक्शन दे करके पूरे को ढके बैठा है। यही एक ग्वार का बूटा आप देख लीजिए, इधर देखिए आप, एक ग्वार का ये पूरे को घेर के बैठा है। इस बाजरे में ये ग्वार भी है, ये मूंग भी है, ये काकड़ी मत, ये मूंग का पौधा देखिए आप, ये ग्वार का पौधा है, इसकी हाइट देखिए, ग्वार की हाइट देख लीजिए आप, ये देखिए आप, ये सब इसी का काम आता है। और इनमें एक एक पौधे से, एक एक बाजरे से बीस बीस पंद्रह पंद्रह कलियां आई हुई हैं। इसमें अब बहुत गिनती के बूटे थे, अब आप आदमी इससे आसानी से निकल नहीं सकता इसके अंदर से। ये सब प्राकृतिक खेती, गो आधारित खेती का सिस्टम है, गाय की करामात है, इसमें मेरा कोई चमत्कार नहीं है। गाय सूक्ष्म जीवाणु को प्रोटेक्शन देती है, गाय का गोबर और मल्टीप्लाई।
गाय का गोबर आप यहाँ पर मिट्टी में छिड़कते हैं।
बिल्कुल, मैं तो अब तो जरूरत ही नहीं है, गाय मेरी खुर खोज मान। मेरे दो चैलेंज हैं जो आज तक आपके दर्शकों ने कहीं किसी जगह पढ़ा नहीं होगा, सुना नहीं होगा। मैं पूरे देश और दुनिया के साइंटिस्टों को अनेक मंचों से मैंने चैलेंज देके कहा है कि गाय और बैल के खुरखोज जिस धरती में रखे जाएं, उस धरती में कोई साइंटिस्ट रोग लगा के नहीं दिखा सकता। और कच्चे पक्के किसी भी तरह गाय के गोबर में कोई दीमक लगा के नहीं दिखा सकता। मैं चैलेंज करता हूँ।
बिल्कुल, ये एक प्रश्न आया भी था कमेंट में, आपने अपने आप ही उस जगह पर चले गए कि जैसे आपने जो घर बना रखा है वो गाय के गोबर से उसको लिपाई वगैरह करके बना रखा है, वो एंटी बैक्टीरियल है, लेकिन क्या उसमें दीमक वगैरह आपके घर में नहीं लगती?
उसमें तो मिट्टी का समायोजन होने से दीमक लग सकती है मिश्रण होते ही, लेकिन अकेले गोबर में कभी दीमक नहीं लगती। गाय के गोबर में कभी दीमक नहीं, वो मिट्टी के सहारे दीमक आ सकती है, लेकिन अकेले दीमक कभी नहीं आ सकती।
तो उस
और देखिए आप इस मिर्च को फोकस कीजिए आप, ये पूरा पौधा सूखा पड़ा, एक फीट तक खोद लें आप, आपके सामने मिट्टी की तासीर दिख रही है आपको, पूरी सूखी पड़ी है ना। अरे मिर्चियों की पोजीशन देख लीजिए आप, ये सब जगह पूरी पोजीशन एक ही है। ये मेरा घना जंगल खड़ा है, देखिए आप इसको दिखा दीजिए। इसमें 25 प्रजाति के पेड़ हैं, 25 तरह के फल मुझे बाजार से नहीं लाने पड़ते। और इसके नीचे मैंने एक एक इंच ज़मीन का उपयोग किया है। इसमें मैं बहुत सारी अनेक तरह की औषधियाँ लेता हूँ। मैं इसमें हल्दी अदरक लेता हूँ, शतावरी, अश्वगंधा और हमारे जो लोकल कई तरह की घास जो है उनकी कई जड़ी बूटियाँ बनती हैं। 20-25 तरह की जड़ी बूटियाँ का उत्पादन मैं इसमें लेता हूँ। मेरा प्रत्येक किसान से निवेदन है कि अपनी ज़मीन के दसवें हिस्से में घना और गहरा जंगल होना चाहिए, जिसमें फलदार, फूलदार, छायादार जो उनको शूट करें वो पेड़ लगाएं। लेकिन अपनी धरती पे इसका बहुत बड़े फ़ायदे हैं। वनस्पति मिलती है जो धरती का श्रृंगार है, धरती का आवरण है, धरती का गहना है, वो मिलेगा। दूसरा, इसके नीचे सूक्ष्म जीवाणु को प्रोटेक्शन मिलेगा। तीसरा, पूरे पूरा जो है आपको नेचर का जो क्लाइमेट मिलेगा, जिसमें इसमें कितने मधुमक्खियों के छत्ते हैं हमारे।
तो मधुमक्खियाँ जहाँ होंगी वहाँ प्रांगण होगा, तो प्रांगण होगा वहाँ अपने आप फसलें अच्छी काम करेंगी। तो इस तरह से ये पूरा का पूरा हम नेचर को खोते जा रहे हैं, नेचर को ख़राब करते जा रहे हैं, इसीलिए खेती नहीं हो रही। तो खेती में पेड़ पौधों का सबसे बड़ा रोल है और पूरे पेड़ पौधों में इस धरती में सबसे बड़ा रोल देसी गाय का है। गाय समझे बिना ये कुछ भी समझ में नहीं आएगा, ये क्लियर मान लेना। पेड़ों के बीच में है, न्यूनतम पानी से, न्यूनतम नमी से इसकी अभी पंद्रह बीस दिन हो गए बरसात नहीं हुई, तो आज वो छोटा फुहारा देकर के छोटी नमी देने की कोशिश की है मैंने, तो ये नमी लग जाएगी किसा खत्म, फिर पंद्रह दिन की फिर चली गई, क्योंकि इसका पानी सूखता ही नहीं, ऊपर पौधों ने ढक रखा है। ये हर आदमी कर सकता है। और ये मैं, हमारी अपराजिता जो है, भगवान कृष्ण के मुकुट का फूल, इसकी मैं नर्सरी तैयार करता हूँ। इनके पौधे जो सौ रुपये का मेरा एक पौधा बिकता है, तो इसकी मेरी बहुत अच्छी ये सफ़ेद, ये ये जो आपको दिख रही है अपराजिता है, ये ये भगवान कृष्ण के मुकुट का फूल है।
कौन सी वाला? अच्छा,
इसके दो फूल खा लो, बड़ा एंटीबायोटिक है, चाहे महामारी के बीच में बैठ जाओ कुछ नहीं बिगड़ेगा, बहुत शक्तिशाली। भगवान कृष्ण के मुकुट में कोई चीज़ आई है तो बहुत सोच समझ के आई है। तो इसकी मैं नर्सरी तैयार करता हूँ। आपको दिख रही एक ही घिया का पेड़ है, उसकी जड़ बीच में है, तो अब ये पूरी तरह से ढक गया तो जड़ के पास तो सूर्य का प्रकोप पहुँचता ही नहीं है, तो इसको पानी की जरूरत ही नहीं है। ये पूरी फैल करके तैयार है। इसके पत्ते पर कितनी पत्ते कितने घिया हमने ले ली इसकी, और अभी भी बहुत दिनों तक और आती रहेंगी। तो ये देसी घिया है, ये साल भर तक चल जाती हैं।
एक प्रश्न जो कई मित्रों के द्वारा पूछा गया, जो कान सिंह जी से ये पूछना भी चाहते हैं कि क्या आपकी आय का स्रोत सिर्फ किसानी है? क्योंकि कई लोग आपसे प्रभावित हुए हैं, वो ये चाहते हैं कि हम भी प्राकृतिक खेती अपनाएं, गौ आधारित खेती को अपनाएं, लेकिन प्रारंभिक चरणों में ही उतनी सारी सुविधाएं हासिल कर पाना आसान नहीं है। साधारण किसान होते हैं तो वो किस तरह से चरणबद्ध तरीके से चलें कि वो धीरे धीरे जो ये सुविधाएं जिनके बारे में आप कहते हैं वो सुविधाएं ला सकें और अपनी खेती को, प्राकृतिक खेती का पूरा लाभ उठा सकें। और आपके जो आय का स्रोत है वो सिर्फ क्या किसानी है या आपको और कहीं से भी सपोर्ट मिल रहा है?
ये बहुत आपने अहम प्रश्न पूछा है। ए, मेरा बेस किसानी है। मैं ये लोगों की तरह डीगे नहीं हाँकता कि मेरी दस एकड़ से मैं पचास करोड़ रुपए कमाता हूँ या पाँच करोड़ कमाता हूँ, ऐसा मैं कोई अतिशयोक्ति वाली बातें नहीं करता हूँ। लेकिन मेरे जो भी स्रोत हैं इनकम के, उनके बीच में खेती ही खड़ी है। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ, मैं गोपालन करता हूँ और टॉप अच्छी नस्ल की गायें पालता हूँ। मैंने साल की तीन बछड़ी भी पाल ली और न्यूनतम से न्यूनतम उनकी कीमत मानूँ मैं तो पचास से डेढ़ लाख रुपए हुए, तो मेरे डेढ़ लाख रुपए की इनकम हो गई। अब मैं, मेरे पास बहुत सारे घोड़ी घोड़े हैं, लेकिन मैं एक घोड़ी की बात करता हूँ। मेरी घोड़ी मुझे पेट से पचास हज़ार रुपये कम से कम देती है और एक लाख रुपए वो पीठ से देती है, शादी ब्याह में भेजता हूँ और वो मुझे आनंद की अनुभूति देती है। तो अब घोड़ी मेरी खाना मेरे खेत का खाती है, लेकिन वो मेरी खेत की इनकम नहीं, मेरी सहायक इनकम, लेकिन संबंध मेरा उस खेत से है। इस तरह से मैंने बहुत सारे इसके स्रोत खोल रखे हैं। दस स्रोत मैंने इस तरह से रास्ते खोल रखे हैं। वही किसान करे, अपने यहाँ गोपालन करे और दूसरी कोई चीज़ पालना चाहे वो पालें, जो उनकी पूर्ति जो है उनके खाने की पूर्ति खेत से हो जाए। तो इस तरह के वो सहायक काम चालू करें। गाय से घी बनाए, दूध नहीं बेचे कोई भी किसान, ऐसा मेरा मानना है। दूध और पूत बेचना अपराध हमारे शास्त्रों ने कहा है, इसका बहुत बड़ा लॉजिक है। किसान घी बनाए और घी से वो ऐसे लोगों से जुड़े, शहर में जाएं, शहर के लोग ये किसान को अपना फैमिली मेंबर क्यों बनाएं? एक किसान भी जाकर के शहर के व्यक्ति को फैमिली मेंबर बनाए, ये तो दोनों ओर से चलने वाली प्रक्रिया है ना। तो आदमी एक परिवार को पकड़ने की तो योग्यता रखता ही रखता है ना यार, कम से कम। तो जाए शहर में, उससे संबंध बनाए, एक डॉक्टर के पास, एक वकील के पास, एक कोई अधिकारी के पास, एक कर्मचारी के पास जाकर के आप महीने में पाँच दिन जाके राम राम साहब राम राम साहब करके आ जाओ, दूसरे महीने में वो आपसे पूरी बात पूछ लेगा, आपके घर आ जाएगा।
आपके कहने का मतलब आपके जो प्रोडक्ट्स हैं वो किसान अपने घर पे जो भी प्रोडक्ट्स या पशुपालन से जो प्रोडक्ट्स तैयार करता है वो डायरेक्ट कस्टमर डायरेक्ट कस्टमर तक।
वो सीधे सीधे कस्टमर को पहुंचाए, सीधा कस्टमर को पहुंचाए, बिचौलिए को खत्म करे। तो ये सबको भागीरथी प्रयास करना पड़ेगा और अपनी, अपने उत्पादन में ईमानदारी लानी पड़ेगी। जो वो उत्पादन करता है उसी का बखान करे। यदि उसमें झूठ एक दिन जूता जुराब के नीचे, जुराब, जूते के नीचे जुराब कितना भी सुरक्षित फटा हुआ पहन लो आप, कितना भी छुपा के पहन लो, किसी ना किसी दिन ओपन होगा। और जिस दिन वो फटा हुआ जुराब ओपन होगा उस दिन आपकी फजीहत होगी। इसलिए ईमानदारी पे कभी समझौता नहीं होना चाहिए। जो आप कहते हो कि मेरा ये शत प्रतिशत बिना जहर का है, तो साले प्राण चले जाएं, एक दाना भी ना हो भूल चूक से किसी कारण से, लेकिन उसमें समझौता नहीं हो।
जो पराकाष्ठा शक्ति की हनुमान जी के पास है, उतनी ही पराकाष्ठा की शक्ति किसान के पास है। लेकिन वो भ्रम में शक्ति का जो पर्दा जो हनुमान जी के ऊपर पड़ गया था, जब उससे कहा कि लंका जाना है तो उनका समुद्र कौन कूदेगा, कैसे कूदेंगे? तो जामवंत जी ने कहा कि तू उल्टा कूदेगा तब पहुंचेगा, सुल्टा तो तुम बहुत आगे चला जाएगा। वो कि वो जामवंत जी की जरूरत आज देश के किसान को है। किसान की इनकम के रास्ते उन्होंने कहा कि तुम उत्पादन बढ़ाओ, तुम्हारी पैसे बढ़ाओ, लेकिन ये नहीं बताया कि तेरी इनकम लगे नहीं वो रास्ता क्या है। हमारी जो सिस्टम है, मेरे यहाँ मेरे पड़ोसी से इनकम हो सकता है सौ रुपये कम हो जाए, लेकिन मेरे पड़ोसी के पड़ोसी के हज़ार रुपये की इनकम के ऊपर ग्यारह सौ रुपये की लागत आ रही है और मेरे हज़ार रुपये की इनकम के ऊपर एक रुपये की लागत नहीं आ रही। बीज मेरे घर का, बीजने के तरीके मेरे घर के, निनान लावणी सब मेरी खुद की घर की, तो मेरे किस बात की लागत है? हमारे यहाँ किसान भारत का जिंदा इसीलिए था कि उसको कुछ आज के 20 साल 30 साल पहले भारत के किसान की हिस्ट्री में चले जाएं आप, कोई भी आदमी, अभी तो उस उम्र के लोग जिंदा बैठे हैं, वो जाके देख लें, समझ लें कि किसान का एक रुपया भी बाजार में नहीं जाता था, सब कुछ उसका अपना होता था। तो जब बाजार का कुछ खर्च ही नहीं हुआ, जो आया वो अपना, तो सबको देने में उसको कोई संकोच नहीं था। इसलिए कुम्हार को देता था, नाई को देता था, खाती को देता था, सबको देता था। अब क्या दे दे, अब दे दे तो बाबाजी हो जाए, वो तो उसको आत्महत्या करनी पड़े। इसलिए समाज का ताना बाना भिन्न हो,
आत्मनिर्भरता, आत्म आत्मनिर्भरता किसान की बढ़ाने के लिए, जैसे कि आपने भी कहा कि खेती के साथ साथ उसे खेती में स्वावलंबी होना पड़ेगा आत्मनिर्भर होने के लिए, और साथ ही पशुपालन का भी वो रखे ताकि पशुपालन।
स्वावलंबी होना पड़ेगा किसान। बिल्कुल, इसमें सबसे बड़ा रोल गाय का है, सबसे बड़ा रोल गाय का है। एक गाय से आप तीस एकड़ में शेखावाटी की सौ बीघा जमीन में बम्पर फसल ले सकते हैं और किसी रसायन से कम उत्पादन नहीं होगा, लेकिन मेहनत करनी पड़ेगी। केवल इस जीरो बजट प्राकृतिक खेती का माइनस पॉइंट एक ही है कि इसमें पड़े पड़े निर्जीव अवस्था में आप जो है आलसी होकर के इस खेती को नहीं कर सकते। जिंदा रह के कर।
अभी अभी आप कितनी संख्या में आपके पास में गाय?
मेरे पास में बारह तेरह गोमाता है, नंदी है अच्छी नस्ल का, और घोड़ी घोड़े हैं, और कुत्ते बिल्ली खरगोश सब है मेरे पास।
तो जैसे घोड़ा घोड़ी आप सेल भी करते हैं पालन करने के साथ?
मैं संवर्धन करता हूँ घोड़ी घोड़ों का, और सफारी करता हूँ, और राइडिंग सिखाता हूँ, और बेचना करना भी करता हूँ।
और आपका खेत कितना बड़ा है?
मेरे, हमारे पास में करीब बत्तीस पैंतीस एकड़ ज़मीन है, उसमें हम चार भाई हैं, तो बहुत छोटा किसान।
किस तरह से किसान आत्मनिर्भर हो सकता है, प्रगतिशील बन सकता है, किस तरह से वो प्रकृति के प्रति फ्रेंडली रहे, प्रकृति को अपनी माँ समझे, धरती को अपनी माँ समझकर उससे प्यार करे। जैसा कि Kan singh nirwan ने भी बताया कि वो एक न सिर्फ धरती बल्कि एक एक पौधे से प्यार करे और गौ आधारित खेती को अपनाए, देसी गाय का पालन करें और देसी गाय की पालना से के बगैर खेती का पूर्ण लाभ मिलना आपके हिसाब से नामुमकिन है। और आज का ये
नहीं, ये समझनी पड़ेगी कौशिक साहब, एक बात समझनी पड़ेगी कि ये देसी गाय क्यों, ये भी आपके दर्शकों के मन में एक भ्रांति आएगी। कई बार लोग कहते हैं भैंस क्यों नहीं, अमेरिकन गाय क्यों नहीं, उसमें गोबर नहीं देती क्या? ये बहुत बारीकी विषय उनको समझना चाहिए। एक्चुअल में ये जो भ्रांति फैला रहे हैं ना आपके साइंटिस्ट कि मिट्टी की जांच कराओ और उर्वरक ऊपर से डालो, ये सफ़ेद झूठ है। धरती में मैंने आपसे कहा डेढ़ परसेंट पौधा खुराक लेता है, उस डेढ़ परसेंट में छब्बीस पोषक तत्वों की जरूरत होती है। वो सब के सब पोषक तत्वों का भंडार धरती में भरा पड़ा है, केवल वो जड़ों के अनुरूप नहीं है। आपके घर में, आपके स्टोर में पूरा सामान भरा पड़ा है, पूरा का पूरा। और वो आपकी घरवाली, आपकी घरवाली घर में नहीं हो तो आप होटल से टिफिन मंगाएंगे।
जो किसान
टिफिन वाले को ही नहीं पता कि आपको क्या अच्छा लगता है और कितना अच्छा लगता है। उसका पैकेज अपना पैकेज देगा, आपको अच्छा लगे तो खाएं, नहीं जगो मत। आप चार छः महीने वो टिफिन खाएंगे तो घुटने टूट जाएंगे। आपकी घरवाली घर में आएगी तो उसको पता है आप कितना खाएंगे और क्या खाएंगे, आपका बेटा क्या खाएगा और कितना खाएगा, ये उनको ज्ञान है। तो वो कभी थकते नहीं है खाने से और वो पौष्टिक होता है। ये सेम ट्रोलियाँ भर के खाद और डीएपी यूरिया के कट्टे, ये सब टीपन व्यवस्था है जो पौधों के और धरती का पोषण को विनाश करते हैं, जैसे टीपन करता है। तो परमानेंट व्यवस्था क्या है? परमानेंट व्यवस्था वो आपकी घरवाली है, वो घर में आए, सेम वो की वो पोजीशन धरती की है। धरती की घरवाली सूक्ष्म जीवाणु है, वो धरती में जाए और उस भंडार में से उनको पता है कि कौन सी जड़ क्या खाएगी और कितना खाएगी। क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों का ज्ञान है। वो जो जड़ में से पका करके और वो सूक्ष्म तत्व है, वो सूक्ष्म जीवाणु उस जड़ को खिलाएंगे, तब पौधा पल्लवित और पोषित होगा, वो किसी रोग से नहीं डरेगा। जो घर का पौष्टिक खाना खाता है ना, वो कोरोना से नहीं डरता है।
वो किसी बीमारी से नहीं डरता है। जिसकी किचन मजबूत है, जिसमें किचन में भी बनाने वाली मजबूत है, बनाने वाली जान। अब ये जीवन जो है वो बनाने वाली पे ही आधारित है। वैसे के वैसे पौधे का जीवन उस सूक्ष्म जीवाणु पे आधारित है। तो वैसे ही ये डेयरी की धरती, ये चिकनी मिट्टी की धरती, ये बालू रेत की धरती कोई महत्वपूर्ण नहीं है। महत्वपूर्ण वो सूक्ष्म जीवाणु है। वो सूक्ष्म जीवाणु जिस धरती में ज़्यादा होंगे वो धरती सबते निपजेगी। कोई नहीं रोक सकता, न दुनिया का साइंटिस्ट रोक सकता, न कोई किसान रोक सकता।
बिल्कुल, जाते जाते एक बात और भी मैं करना चाहूँगा, क्योंकि कई लोग आपसे मिलना भी चाहते हैं, इस प्राकृतिक खेती को कई लोग अपना रहे हैं आज तेज़ी से। जिस तरह से एक जागृति भी, क्योंकि समय है तो लोग इस कमी को भुगत रहे हैं, इस रासायनिक खेती के उस प्रभाव को झेल रहे हैं, तो कुछ लोग ऐसे हैं जो प्राकृतिक खेती की तरफ भी बढ़ रहे हैं। तो लोग आपको मिलने भी आते होंगे, तो मैं आज कैमरे के माध्यम से, इस प्रोग्राम के माध्यम से, क्योंकि ये भी कई बार सवाल होता है, लोग आपसे मिलना चाहते हैं, तो एक सुगम माध्यम आपसे मिलने का किस तरह से रहता है और आप किस तरह से लोग अगर आपसे मिलना चाहें, आपसे बात करना चाहें, तो आपको क्या तरीका सुगम रहेगा?
कौशिक साहब, अभी इन दिनों मेरे पास में करीब सौ के आसपास एवरेज अस्सी सौ लोग मेरे पास रोज़ पूरे देश भर से आते हैं। तो मैं आने वाले मेहमानों से एक ही निवेदन करता हूँ, वो मेरे से फ़ोन करके आएँ तो उनको सुविधा रहेगी, मैं आराम से बात कर पाऊँगा। वरना तो कई बार क्या है कि इस गूगल पे Jor ki dhani डालते हैं और वो सीधा गेट पे आ जाते हैं, फिर भीड़ बढ़ा के मैं सब बातें उनके समझ में भी नहीं आती। तो इसलिए समय फ़ोन से बात करके आएँ और जब भी उनको बातचीत हो जाए तो उस समय पे आ जाएं, देखें, सीखें। खेती जीने का नाम है, खेती जीवन पद्धति का नाम है, खेती आनंद का नाम है, खेती संपूर्ण जो है मानवता का नाम है, लेकिन अय्यासी का नाम नहीं है, ऐशो आराम का नाम नहीं है। वो कभी भी नहीं है, वो लग्जरी लाइफ नहीं है, वो बहुत ही तपस्वी लाइफ है। ये तपस्या से जीना चाहे, कोई अपने मुक्ति के मार्ग खोलना चाहे, अपने आनंद के लिए जीना चाहे, तीन सौ पैंसठ दिन सौ साल तक बिना किसी रोग के जीना चाहे, उसका नाम खेती है। ये सीधा लोगों को समझ लेना।
बिल्कुल, ये थी हमारी खास मुलाकात प्राकृतिक खेती, गौ आधारित खेती से जुड़े Kan singh nirwan के साथ, जिनका साफ साफ कहना है कि प्रकृति से प्रेम किए बगैर, अपनी ज़मीन से प्रेम किए बगैर, अपने पौधों से प्रेम किए बगैर आप उस खेती का आनंद नहीं ले सकते और आपकी ज़मीन आपको सोना उगल सकती है यदि आप गौ पालन करें, देसी गाय पालें और अपने पौधों, अपनी ज़मीन से प्यार करें, प्रकृति से प्यार करें और प्रकृति भी आपकी मित्र होकर आपके जीवन को खुशहाल बना देगी। और कुछ हमने वो प्रश्न भी लिए जो पिछले एपिसोड में हमने जो प्रोग्राम बनाया था, जो आपके मन में शंकाएं थी, उन शंकाओं को भी हमने लिया। इसी तरह हमारा ये सिलसिला जारी रहेगा। प्राकृतिक खेती को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा मिले, लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाभ लें, प्रगतिशील किसान बने, खुद आत्मनिर्भर बने, यही हमारी भी शुभकामनाएं हैं। मैं हूं नागेश कुमार कौशिक, अपने कैमरामैन सहयोगी अनिल प्रजापत के साथ। आप सभी का धन्यवाद।